Hello guys, welcome to my YouTube channel Aspirants Udaan. So मेरी आज की वीडियो जो रहेगी वो नेशनल scholarship पोर्टल के ऊपर रहेगी। तो काफ़ी लोग नीचे कमेंट कर रहे थे कि बीएड पे कोई काउंसलिंग होती है या बी एस सॉरी काउंसलिंग नहीं, बीएड पे कोई scholarship होती है या नहीं होती है। तो ये वीडियो उसी के रिगार्डिंग रहेगी। वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो सबसे पहले हम नेशनल scholarship पोर्टल के पेज पे आते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे आप क्या करोगे, नेशनल scholarship पोर्टल अपना गूगल पे सर्च करोगे, then आप इस साइट पे आओगे। तो इस साइट आने पे बाद आपको ना डिफरेंट डिफरेंट तरह के यहाँ पे सेक्शन मिलेंगे, centre scheme, UGC scheme and state scheme. मैंने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बनाई थी, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। Then आप किस तरह की आपको scholarship चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट की चाहिए या मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर की चाहिए। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ पे स्टेट पे जाओगे। Then state में ना हम सबसे पहले हमारा स्टेट देखेंगे। तो अभी असम करंटली सिलेक्टेड है, हम हिमाचल प्रदेश की देखना चाहते हैं जैसे। तो आप hp की जब देखोगे ना तो यहाँ पे सबसे पहले आएगी सेंट्रल स्पॉन्सर्ड पोस्ट है मैट्रिक के लिए, ये पोस्ट मैट्रिक के लिए। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे गाइडलाइंस, एफ ए क्यूज़ वगैरह सब कुछ है और ये थर्टी इलेवन ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक ओपन रहेगी। Then हमारी सेंट्रल स्पॉन्सर पोस्ट मैट्रिक के लिए रहेगी एक और, ये एस टी स्टूडेंट्स के लिए रहेगी। Then हमारी ओ बी सी के लिए भी है यहाँ पे, एक एस टी के लिए है, then एक एस सी के लिए है। Then फिर हमारी different different scholar economical weaker section के लिए भी रहेगी एक, मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना भी है एक, आप ये भी चेक कर सकते हैं। फिर महर्षि वाल्मीकि की ये वाली scholarship रहेगी हिमाचल के लिए, तो ये भी आप चेक कर सकते हैं। मुख्यमंत्री विद्यार्थी कल्याण योजना भी है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट scholarship है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। अब इसमें फर्दर क्या करना होता है, आप गाइडलाइंस यहाँ पे क्लिक करोगे, then जो भी आपकी गाइडलाइंस रहेंगी कि इस scholarship के लिए आपको क्या-क्या हमारा चाहिए। तो अभी ये तो काफ़ी हमारा प्रिंट इसका ख़राब है। तो अगर हम बात करते हैं, जैसे हम किसी और की गाइडलाइंस देखते हैं, तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे गाइडलाइंस तो ये पूरी notification यहाँ पे आएगी। यहाँ पे आपका क्या-क्या चाहिए आपको, फिर आपको यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग मिल जाएगी। आप वीडियो पॉज करके इसको देख भी सकते हैं और खुद डाउनलोड भी कर सकते हैं। Then frequent ask question में आपका एक सेक्शन ये होता है कि मान लीजिए आपको कोई कन्फ्यूजन है, तो सभी कोई मिक्सचर ना लोगों की कॉमन ही प्रॉब्लम होती है कि क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी, हम कैसे अप्लाई करेंगे। तो फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन में आपको उसके आंसर जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तो ये डिफरेंट डिफरेंट होती है। अगर इन केस किसी को हिमाचल प्रदेश की नहीं चाहिए तो यहाँ पे अदर स्टेट्स भी आपको मिल जाएंगे। Then कुछ होते हैं हमारे U G C A I C T scheme के थ्रू। तो यहाँ पे क्या होता है, देखिए ये ऑल इंडिया लेवल की होती है, ये कॉलेज के थ्रू होती है, तो आपको यहाँ पे वो देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे सेंटर स्कीम के थ्रू भी आ जाएंगी आपकी, तो आप ये भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी डिफरेंट डिफरेंट है। तो आप अपने हिसाब से ये सारी चेक करके यहाँ पे अपने हिसाब से जो आपको सबसे बेटर लगती है वो scholarship चूज़ करते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। इसी तरह के videos देखने के लिए हमारे चैनल से बने रहिए। Thank you guys.